Hello friends, सो इस video में आज डिस्कस करेंगे कि अगर आपकी इनकम 5 लाख है तो भी उसके ऊपर टैक्स लगेगा। income tax का ये रूल है कि अगर आपकी इनकम ढाई लाख से ज़्यादा है और 5 लाख तक है तो वहाँ पर आपको रिबेट दिया जाता है साढ़े बारह हज़ार रुपये का, क्योंकि ढाई लाख पर पाँच परसेंट का जो टैक्स लगता है वो ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड आता है, तो उसका आपको रिबेट दे दिया जाता है। पर ये नॉर्मल इनकम के केस में होता है। अगर आपकी इनकम में कुछ स्पेशल इनकम है जिसके ऊपर स्पेशल टैक्स रेट लगता है, फॉर एग्जांपल आपने कोई लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन लिया है जिसके ऊपर बीस परसेंट का टैक्स लगता है। सपोज़ कीजिए आपकी इनकम अगर 5 लाख रुपए है, उसमें से 4 लाख रुपीज़ का आपने long term capital gain earn किया है, तो यहाँ पर आपको जो एग्जाम्पशन दी जाएगी, बेसिक एग्जाम्पशन जो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड की होती है, वो पहले नॉर्मल इनकम जो आपकी 1 लाख की है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को हटा के वहाँ से दी जाएगी। जो रिमेनिंग 1,50,000 की रुपीज़ की एग्जाम्पशन है वो long term capital gain 4 lakh का जो आपने अर्न किया है वहाँ से हटाई जाएगी। तो रिमेनिंग जो आपका 2,50,000 का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बचा उस पर 20% का टैक्स कैलकुलेट किया जाएगा जो 50,000 आएगा। फिर उसमें से आपको 12,500 की रिबेट दी जाएगी, तो जो नेट टैक्स आपका निकल के आएगा 37,500 वो आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि अगर आपकी इनकम 5 लाख तक है तो वहाँ यहाँ भी आपको टैक्स देना पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ पर स्पेशल रेट ऑफ टैक्स लग रहा है। क्योंकि 5 लाख तक की इनकम में आपको रिबेट तभी मिलेगी अगर आपकी कोई भी स्पेशल रेट ऑफ इनकम नहीं है वहाँ पर। अगर आपकी सिर्फ 5% की स्लैब की इनकम यानी कि नॉर्मल इनकम ही है तभी आपको वहाँ पर पूरी रिबेट मिलेगी टैक्स की। अदरवाइज अगर आपकी कोई स्पेशल रेट है, स्पेशल रेट ऑफ इनकम है, तो वहाँ पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। इसी तरीके से शेयर्स के केस में भी होता है। अगर आपने short term capital gain earn किया है शेयर्स पर तो वहाँ पर भी 15% का टैक्स लगता है। तो उस केस में भी अगर आप कैलकुलेट करके देखेंगे अपनी इस 12,500 की रिबेट को निकालने के बाद, उसके अकॉर्डिंगली आपको टैक्स देखना पड़ेगा कि आपका वहाँ पर एलिजिबल एप्लीकेबल है या नहीं। तो यहाँ पर देखा आपने जो 5 लाख की इनकम है वहाँ पर भी आपको टैक्स देना पड़ेगा।